जय माता दी। मेरे YouTube channel sapno ke sach में आपका स्वागत है। कैसे हो दोस्तों? आशा करती हूँ सब बहुत ही अच्छे होंगे। माता रानी की दिव्य दृष्टि, उनका प्यार, आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे और सभी का जीवन खुशियों से भरा रहे। आज बात करेंगे सपने में दिवाली देखना और दिवाली से जुड़े हुए sapno ke bare me कि आप अगर सपने में दिवाली देखते हो या दिवाली से जुड़े हुए sapne देखते हो तो उसका आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो sapne आपने किस कंडीशन में देखे हैं इस पर भी निर्भर करता है और ज़रूरी नहीं कि आपने सपना जो देख लिया वो उसी का रिजल्ट आपके ऊपर होगा। तो सबसे पहले निर्भर करता है कि आपने किस समय देखा है सपना, उसका आपके उस सपने का आपके जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ता है। तो बात करते हैं, अगर कोई व्यक्ति सपने में दिवाली में मतलब दिवाली में सपने में खुद को मिठाई खाते हुए देखता है या दूसरों को बांटते हुए देखता है तो यह सपना बहुत ही शुभ होता है। यह सपना आपके जीवन में संकेत देता है कि आपका कोई भी जो बिगड़ा हुआ काम था या काफ़ी समय से नहीं हुआ था वह मतलब हो जाएगा। कोई भी आपका बिगड़ा हुआ काम पूरा होने वाला है या सुधरने वाला है, इस तरह का संकेत देता है। और ये सपना संकेत देता है कि आप अपने कार्य में बहुत अधिक तरक्की करोगे और आपके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ होगी। अगर आपने सपने में मिठाई को देखा है या मिठाई खाते हुए देखा है खुद को, बहुत अच्छा संकेत होता है। और अगर आप सपने में मिठाई बांटते हो दूसरों को कि दिवाली का त्यौहार है और आप सपने में मिठाइयाँ बांट रहे हो, तो यह सपना संकेत देता है कि आपके जीवन में अचानक खुशियाँ दस्तक देने वाली है। तो आशा करती हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगे। और इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति सपने में दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजन देखता है तो दोस्तों यह सपना संकेत देता है कि आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। एक तरह से आपका, आपकी लाइफ में माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद हमेशा बना रहेगा और आपके जीवन में आपको मानसिक शांति प्राप्त होगी। बहुत ही शुभ सपना होता है यदि आप सपने में दिवाली के दिन खुद को लक्ष्मी पूजन करते हुए देखते हो। अगर कोई व्यक्ति सपने में पटाखे देखता है तो यह सपना भी बहुत ही शुभ माना जाता है, आपके जीवन में खुशियों की ओर संकेत देता है। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए। जय माता दी, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। और अगर आपको जानकारी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जय माता दी।